अच्छा, बहुत लोग क्वेश्चन पूछते हैं कि यार जिससे मेरा Breakup हो गया, जो मेरी गर्लफ्रेंड थी एक्स वाली और जो मेरा एक्स बॉयफ्रेंड था, क्या वो अभी भी मुझे प्यार करता है या नहीं करता, मेरे लिए तड़पता है या नहीं तड़पता? क्योंकि कहीं ना कहीं आपको याद आती ही आती है और आप ये जानना चाहते हो कि क्या अभी भी वो प्यार करता है, क्या अभी भी उसको मेरी याद आती है या नहीं आती। तो ये वीडियो एंड तक देखना और मैं आपको बताऊँगा तीन चीज़ें जिसके बाद आपको ये कन्फर्म हो जाएगा कि वो इंसान आपको याद करता है या नहीं करता। तो सबसे पहले डिपेंड करता है कि आपके Breakup का रीज़न क्या था, ठीक है। There should be a solid reason behind your breakup. अगर कोई Breakup के पीछे सॉलिड रीज़न नहीं है ना, तो फिर मैं कहता हूँ वो Breakup होता ही नहीं है। लोग कहते हैं ना कि यार हमने म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग के साथ Breakup कर लिया, it was not working out, तो हमने डिसाइड किया कि छोड़ देते हैं और कोई बात नहीं, हम ना अलग अलग हो जाते हैं क्योंकि हम खुश नहीं रह पाएंगे। कुछ लोग कहते हैं हमारी कास्ट सेम नहीं है, हमारी शादी तो वैसे भी नहीं होनी। ये फालतू की बातें मत करो भाई, यहाँ पे बकचोदी लेवल नहीं चलेगा, यहाँ पे ये सब फालतू की चीज़ें होती हैं। जो लोग कह दें कि बिना किसी रीज़न के साथ तुम Breakup कर रहे हो तो दो कंडीशन हो सकती है, या तो कभी तुम्हें प्यार था ही नहीं, और अगर प्यार था तो तुमने कभी Breakup किया ही नहीं। मार्क my words, लिख के ले लो और एक इंसान उठा के ले आना जो कह दे कि प्यार भी था और म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग के साथ अलग भी हुए और अभी भी हम उसको प्यार नहीं करते हैं, भूल चुके हैं, मान ही नहीं सकता ब्रो, मान ही नहीं सकता। अच्छा, मैंने सॉलिड रीज़न क्यों कहा? क्योंकि एक अच्छा खासा रीज़न होना चाहिए। ये नहीं कि यार उसको पढ़ाई करनी थी, उसके पास टाइम नहीं था, ये नहीं था, मुझे भी अपनी लाइफ में आगे बढ़ना था, ये फालतू के रीजंस होते हैं भाई। अगर कोई तुम्हें कहे ना कि यार मुझे Breakup करना है, क्यों करना है? यार मेरे को टाइम ही नहीं मिल पाता तुम्हारे लिए, मेरे को यही नहीं हो पाता, मुझे अब फोकस करना है अपने स्टडीज़ में, मुझे प्रिपरेशन करना है, फालतू की चीज़ें होती हैं भाई, फालतू की चीज़ें होती हैं। अगर अंडरस्टैंडिंग होगी ना तो तुम उसको टाइम दे दोगे, और अगर उसमें अंडरस्टैंडिंग होगी तो तुमसे टाइम मांग लेगा, ये फालतू की चीज़ें नहीं। तो अगर तुम्हारा रीज़न था अच्छा खासा, और ये एटलीस्ट रीज़न नहीं होना चाहिए कि म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग, ये अंडरस्टैंडिंग नहीं, अगर ये रीज़न है तो कभी तुम्हें प्यार या तो था ही नहीं, और अगर प्यार था तो फिर तुमने Breakup किया ही नहीं और तुम उसको कभी भूल पाओगे ही नहीं, क्योंकि कोई रीज़न ही नहीं था। यहाँ लोग चीटिंग कर देते हैं, अलग होने के बाद तो याद करते हैं, यहाँ पर तो तुम्हारे पास कोई रीज़न ही नहीं है तो याद करोगे क्यों नहीं करोगे भाई, ऑब्वियसली करोगे, है ना। दूसरी चीज़ होती है कि there is always a replacement for anything and everything in this world. हर एक चीज़ के लिए कोई ना कोई रिप्लेसमेंट बना हुआ है, ठीक है। अब कुछ लोग कहेंगे नहीं माँ का कोई रिप्लेसमेंट नहीं होता, माँ तो माँ होती है। कुछ लोग कहेंगे नहीं हर एक चीज़ यूनिक होती है, हर एक चीज़ अलग होती है, उसकी वैल्यू अलग होती है, कोई इसे चेंज नहीं कर सकता, ये वो फलाना ढिमका। नहीं, फालतू की बातें मत किया करो, लॉजिक लगाओ। मैं रिप्लेसमेंट की बात कर रहा हूँ तो मैं ये नहीं कह रहा कि हर एक चीज़ अलग है, कंपैरिजन ड्रॉ मत करो, ये अच्छी है वो ख़राब है, वो अच्छी है तो उससे अच्छी कोई चीज़ नहीं हो सकती है, ये फालतू की चीज़ें नहीं। मेरा कहने का मतलब ये है, एक एग्जाम्पल के साथ तुम्हें समझाता हूँ, तुम अच्छे से समझ जाओगे।
ये लेके चलो कि तुम्हारे पास एक बहुत अच्छा वन प्लस का फ़ोन है, ठीक है, वन प्लस का फ़ोन है भाई, चला रहे हो, एकदम यादें जुड़ गई हैं, मस्त एकदम मज़ा आ गया उसको चलाते चलाते, लेकिन एक दिन वो खो जाता है, तुम्हें बहुत गम होगा, तुम्हारी फटके हाथ में आ जाएगी कितना अच्छा फ़ोन था यार, इतने सारे डेटा थे, इतना अच्छा फ़ोन था, ये था वो था फलाना ढिमकाना, रोगे गाओगे चिल्लाओगे चीखोगे, सब कुछ याद आएगी तुम्हें दो चार दिन तक। नया फ़ोन लेना तो पड़ेगा ही, ले लेते हो। तो यकीन करते हैं कि अभी तुम कोई छोटा मोटा कोई शाओमी का या कोई कोई सस्ता ही ले लेते हैं, महंगा नहीं बोल रहा मैं, सस्ता ही ले लेते हैं, नहीं तो बाद में तुम चिढ़ोगे। सस्ता वस्ता ले लिया फ़ोन, चला रहे हो, कुछ टाइम ऐसा आएगा कि तुम अपने वन प्लस को भूल जाओगे। मैं ये नहीं कह रहा कि वन प्लस तो उससे ख़राब था जो तुम्हारे पास अभी फ़ोन है, बेशक वो अच्छा रहा हो, लेकिन कभी ना कभी तो तुम उसको भूल ही जाओगे। तो बोलेगे हाँ कभी था। अब तुम्हें किसकी आदत लग जाएगी? अपने नए वाले फ़ोन की, चाहे वो ख़राब हो चाहे वो अच्छा हो, लेकिन आदत तुम्हें इसी की लग जाएगी। और मैं यही समझाना चाहता हूँ, हर एक चीज़ की आदत लग ही जाती है। तो सपोज़ करते हैं कि उसने तुम्हारे साथ Breakup कर लिया और तुम ये जानना भी चाहते हो कि क्या वो प्यार करती है प्यार करता है, भाई उसके साथ कोई अलग इंसान आ चुका होगा, वो उससे डील कर रहा होगा या कर रही होगी, वहाँ पर Breakup के इश्यूज हो रहे होंगे, वहाँ पर लड़ाई झगड़ा हो रहा होगा, वहाँ पर रोना मनाना हो रहा होगा, और भी चीज़ें हो रही होंगी जो कि तुम समझदार हो, कोई तुम्हें क्यों याद करेगा। और ये मेरा थर्ड पॉइंट है कि why is it important for you to know कि वो प्यार करता है नहीं करता, अभी भी वो प्यार करती है नहीं, क्यों क्यों जानना है? ज़िंदगी में कोई काम धाम नहीं है तुम्हारे पास, आगे बढ़ने के लिए कोई इंसान नहीं है, रिलेशनशिप में आए नहीं हो। मोस्ट ऑफ the cases में यही होता है कि लोगों को कोई मिलता ही नहीं है तो फिर वो पिछले वालों को याद कर रहे होते हैं, अरे फलाना एक लड़की थी बहुत अच्छी थी, ये था वो, अरे तुम नहीं पटा लो ना भाई, तुम इतने ही ज़ोरदार बंदे थे, तुम्हारी बहुत अच्छी बंदी थी, प्यार करती थी, तुम भी प्यार करते, नहीं बना लो, नहीं बना सकते ना तो तुक्का था, सिंपल है ना। मतलब अगर बनाया है तो नहीं बना लो, ऐसा नहीं होता है भाई, वो ये था वो वो था, अरे ज़िंदगी में सब आगे बढ़ ही जाते हैं भाई, तो ये सब छोड़ दो। प्यार करता है प्यार, अरे भाड़ में गई वो, भाड़ में गया वो, जो कहाँ जहाँ जाना था वहाँ गया, अपने लाइफ में आगे बढ़ो, नई जगह पर जाओ, नए लोगों से मिलो, और ये सब छोड़ दो चीज़ें कि वो प्यार करता है या नहीं करता। तो I hope कि ये तीनों चीज़ें तुम्हें समझ में आई होंगी। और एट the end मैं यही कहूँगा कि जाने वाला गया, जिसको रुकना होता ना वो कुछ भी हो जाता और रुक के ही जाता। बहाने नहीं होते कि ये बहाना है, हो नहीं पा रहा, ये हो रहा है, वो हो रहा है, नहीं, ऐसा नहीं होता। रुकने वाला रुक जाता है और जाने वाला छोटे से बहाने पर भी चला जाता है। पर्सनल एक्सपीरियंस है। वीडियो अच्छी लगी वीडियो को लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब करना। सब्सक्राइब करने के बाद बेल नोटिफिकेशन ऑन करना बिल्कुल भी ना भूलना।